नमस्कार, ATOZDISHES Usha korjani में आप सबका स्वागत है। आज इस वीडियो में मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ बहुत ही टेस्टी सी और बढ़िया सी खीर। ये है सेवैयाँ की खीर, और वो जो चावल की सेवैयाँ आती है ना, चावल के आटे की, उसकी सेवैयाँ की खीर बताने जा रही है। इतनी टेस्टी बनती है ना, हर बार हम लौकी की, साबूदाना की, मखाना की, पोहा की खीर तो बनाते ही रहते हैं। मैंने सोचा आज ये जो चावल की सेवैयाँ आती है ना, उसकी खीर बनाते हैं। ये मार्केट में काफ़ी आसानी से सेवैयाँ मिल जाती है और इसकी खीर बहुत ही टेस्टी बनती है। उसके लिए देखिए मैंने यहाँ पर ना पैन में 500 एम एल दूध डालकर रख दिया था पहले से ही। इसके अंदर मैं डाल रही हूँ आधा कप चीनी। आप चाहे तो चीनी की मात्रा ज़्यादा भी कर सकते हैं, कम भी कर सकते हैं। चीनी अपने स्वाद के अनुसार आप डालें और इसे ना दूध को हमें उबाल आने तक पकाना है। अब आप दूध कोई भी ले सकते हैं जो आपके घर पर आता है, पैकेट वाला या फिर जो भी। मैंने यहाँ पर पैकेट वाला इस्तेमाल किया। आप देख सकते हैं दूध में अच्छा उबाल आ गया है, तो एक बार इसे मिला लें और ये दूध को साइड में कर लें और इसकी जगह पर एक कढ़ाई आपको रख देनी है। अब इसमें आपको डालना है सिर्फ एक चम्मच घी। जैसे ही गर्म हो जाए तो काजू, बादाम और किशमिश मैंने डाल दी है। ये आप कितने भी डाल सकते हैं, ज़्यादा भी कम भी। किशमिश को फूलने तक घी के अंदर आपको इसे अच्छे से भून लेना है। देख सकते हैं किशमिश भी फूल गए और काजू बादाम भी भुन गए, तो इसे हम निकाल लेंगे। और ये जो बचा हुआ घी है इसके अंदर में देखिए एक कटोरी जितनी ये सेवैयाँ डाल दी है। ये जो चावल की सेवैयाँ आती है ना, ये वो वाली सेवैयाँ है। ये मार्केट में काफ़ी आसानी से मिल जाती है और ये देखिए इस तरह से होती है। अब इसे आपको धीमी आंच पर भूनना है तकरीबन 2 से 3 मिनट तक। तो देख सकते हैं जैसे जैसे आप इसे भूनते जाएंगे ना, इसका जो कलर है वो बदलता जाएगा और ये हल्की सी फूल जाएगी, क्योंकि चावल की है ना। देख सकते हैं ये अच्छे से भुन रही है और तकरीबन इसे 2 से 3 मिनट तक भूनना है। जैसे ही 2 से 3 मिनट हो जाए ना, तो ये जो हमने दूध पका कर रखा था चीनी डालकर, ये दूध आपको डाल देना है और ध्यान से डालना है, क्योंकि जैसे आप दूध डालेंगे ना तो थोड़े से इसके छींटे उड़ते हैं, तो अपना भी ध्यान रखना है। तो मैंने पूरा दूध इसके अंदर डाल दिया और अच्छे से मिला लिया। अब इसे हमें पकाना है तकरीबन 5 से 6 मिनट तक, बीच-बीच में चलाते रहे और बीच-बीच में हम सारी जो इसके अंदर डालना है वो हम डालेंगे। सबसे पहले मैंने डाल दिया है इलायची का पाउडर और इसे मिलाती जा रही हूँ और इसे बीच-बीच में चलाते भी जाना है और जो जो हमें चीज़ें भी डालनी है बीच-बीच में हम वो भी डालते जाएंगे। अब ये भुने हुए ड्राई फ्रूट्स भी मैंने इसके अंदर डाल दिए, अच्छे से चलाते जाएंगे और इसे पकाते भी जाएंगे। यहाँ पर आप देख सकते हैं मैं इसे इसी तरह से चलाती जा रही हूँ, इसे पकाती जा रही हूँ। तकरीबन 5 से 6 मिनट तक इसे पका लीजिए और ये तैयार है बढ़िया सी खीर। अब आप चाहे तो इसे गर्मा गर्म भी खा सकते हैं मेरी तरह, या फिर बाहर रखकर इसे ठंडा कर ले। जब ये पक जाए उसके बाद इसे फ्रिज में रखकर ठंडी कर कर भी आप खा सकते हैं। गर्म भी और ठंडी भी, ये दोनों ही अच्छी लगती है। तो ये खीर आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा और मुझे कमेंट सेक्शन में बताइएगा आपको कैसी लगी। अच्छी लगी इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। आज के लिए बस इतना ही। Thank you.